बिस्मिल्ला रह्मान रहीम, अस्सलाम अलेकूम दिस इस मायरा अंजद, वेलकम टू जवेद पब्लिशर्स आज हम मैट्स ग्रेड 3 प्लस में बच्चे को नमबर 18 का कंसेप्ट देने जा रहे हैं यानि के हम बच्चे को नमबर 18 के इडेंटिफिकेशन सिखाएंगे जी तो प्यारे बच्चों, आप तयार हैं आगे बढ़ने के लिए, हम, very good अब हमने क्या करना है, नमबर 17 के बाद, नेक्स्ट नमबर की तरफ जाना है, जो के है, 18 वेरी गुड, आपने ये चीज़े अपने जहन में रखनी हैं, और 18 अबजेक्ट को काउंट करना भी सीखना है लेकिन उससे पहले, आप ये देखो कि ये 18 नमबर है, यानि कि जब 1 के साथ 8 लिखा होगा, तो वो 18 बन जाएगा इसके बाद हम काउंटिंग की तरफ चलेगी, अपनी बुक के पेज पर देखिए, वाओ, ये क्या बना हुआ है, रॉकेट्स कौन को रॉकेट्स के बारे में जानता है रॉकेट्स क्या होते है रॉकेट्स स्पेस में उड़ते है साइंटिस्ट उनको बनाते है और यहां से स्पेस में सफर करने के लिए रॉकेट्स का इस्तवाल किया जाता है पता है ना काटून्स में भी देखा होगा आपने, मुवीज में भी देखा होगा अपनी फेवरिट मुवीज के अंदर, कि रॉकेट्स के अंदर जो हैं, वो साइंटिस्ट खला में जाते हैं, स्पेस में जाते हैं, अच्छा, अब मुझे ये बताओ, जब रॉकेट चलता है, तब क्या काउंट करना है मुझे काउंट करके आपने बताना है कितने हैं नहीं कर सकते चलो कोई बात नहीं मेरे साथ कर लो हम मिल के करते हैं ठीक है चलें काउंटिंग करते हैं और 17 के बाद एक और बच गया है 18 यानि कि 17 में 1 एड करने से 18 बन गया और यहां पर कितने रॉकेट्स थे 18 वेरी गुड अब आपको काउंटिंग आ गई अब हमें एक एक अक्टिविटी करते हैं आपने बुक के नेक्स्ट पेश पर देखो जी यहां पर आपके सामने ठेसे सारी पिक्चर्स भी हैं आपने क्या करना है इन पिक्चर्स में अब्जक्ट्स को काउंट करना है और जो नीचे बॉक्सस बना हुआ है वहाँ पे आपने उस number को लिख देना है ठीक है? जैसे कि आगर 5 objects हैं तो 5 लिख दें 10 हैं तो 10 लिख दें आप count करें और count करके नीचे लिख दें इसके बाद आप एक और activity करोगे जो कि नीचे है page पे क्या करना है? count and tick ठीक है? count करना है और tick करना है आपके सामने नीचे two numbers हैं आपने उपर वाली objects को count करना है और उसके नीचे correct number पर tick लगाना है इतना सा काम गए कि आपने अपनी teacher को अपना पे चेक करवा देना है जी बच्चे हों अब हम चलेंगे writing practice की तरफ आपको पता है writing practice के लिए हम पहले क्या करते है प्री राइटिंग प्री राइटिंग बहुत मज़े का काम है ना हवा में लिखते रहते हैं पैंसिल की भी जरूरत नहीं पढ़ती कॉपी की भी जरूरत नहीं पढ़ती और हमें लिखना आ जाता है अच्छा अब मुझे ये बताओ के आपको वन लिखना आता है हम आता है आता है वेरी गूट और एट लिखना आता है हम आता है अब हमने क्या करना है एटीन लिखना सीखना है क्योंकि जिसको वन और एट लिखना आता है उसको 18 भी आ जाएगा कैसे भला? क्योंकि जब हमने 18 लिखना है तो सबसे पहले हमने यू करके 1 लिखना है ठीक है? पहले 1 लिखना है और 8 लिखना है क्या करना है? 1 लिखना है और 1 के साथ हमने 8 लिखना है तो हमारा 18 बन जाएगा अच्छा जब आप इस तरह से हवा में 18 लिख लो तो आपने क्या करना है अपनी book के space पे number 18 को trace करना है और याद रहे नीच नीच सा करना है अच्छा सा करके अपनी teacher को check करवा लेना है जी तो dear teachers आपने इसी तरह बचे को पहले number की identification सिखानी है इसके बाद आपनी objects को count करना सिखाना है आप जो भी object को count करना सिखा रही है उसके बारे में बच्छों को थोड़ी सी information दें ताकि बचे involve हो जाएं जैसे कि हमने अपनी बुक पर rocket की बाद की तो rocket की थोड़ी सी information दे दी ताकि बच्छों की concentration है वो हमारी तरफ हो जाए और फिर वो interest से सुन सकें इसी तरह आप अगर class में कि city available materials का इस्तमाल करती है जैसे आप macaroni beans का इस्तमाल करेंगी तो आप macaroni beans के बारे में बताएंगी बच्चों से पूछें कि किसको macaroni's पसंद है अगर आप अपनी class के अदर paper cups का इस्तमाल करेंगी है तो paper cups के बारे में बता दीजिए कि ये paper से बनते हैं और हम इनको कहां कहां use कर सकते हैं इसी तरह आप जो भी material इस्तमाल करें उसके बारे में जब आप बताना शुरू करेंगी तो बच्चा आपके तरफ attract हो जाएगा जब बच्चा आपके तरफ attract हो जाएगा तब आप उसको अपने track पर लेकर जाएए उससे counting उससे वो objects को count करवाएग और writing के लिए आपने free writing practice को जरूर करना है, free writing practice आपके लिए बच्चों के लिए असानी बना देती है क्योंकि बच्चे जब खुद से numbers की shape बनाना सीख जाते हैं तब वो जब copy पर लिखने लगते हैं तो निस्बतन नीच लिखने हो उनके लिए असानी होती है, जब बच्चा नीच लिखेगा तो यह आपके लिए भी बेहतर है कि आपको बच्चे को कम सुपर्वाइस करना पड़ेगा, वो आलरीडी सीख शुका होगा और वो नीच लिखने की तरफ जाएगा, हम उमीद करते हैं कि हमारे लेसन आपके लिए बहुत ज़्यादा मन साबित होगा, अपना बहुत सारा खया और जुरे रहें बोलती किताबों के साथ